Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. बेटा class 9th की 58 वर्कशीट अभी हम कर रहे हैं 4 तारीख की, जिसमें कि हमें कुछ सवालों के जवाब देने हैं जो कि बहुत ही आसान है। आइए देखते हैं। अक्षांश, भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर सूर्य ताप की मात्रा कम हो जाती है, इसलिए तापमान भी क्या होता है, कम, और वो बर्फ़ से ढके रहते हैं। ऊंचाई, जैसे जैसे कोई पृथ्वी की सतह से अधिक ऊंचाई पर जाता है तो तापमान कम हो जाता है, जिसके कारण हम देखते हैं कि ग्रीष्म काल में भी पर्वतीय क्षेत्र थोड़े से ठंडे होते हैं। समुद्र से दूरी, समुद्री हवाएं तापमान को सम रखने में सहायक होती हैं। जैसे जैसे समुद्र से दूरी बढ़ती है समुद्री हवाओं का प्रभाव कम हो जाता है और तापमान बढ़ता है। यही कारण है कि मुंबई जैसे समुद्र के पास के शहरों में पूरे साल मौसम की एक सी स्थिति रहती है, लेकिन दिल्ली जैसे शहरों में हम अधिक गर्मी व सर्दी की स्थिति को अनुभव करते हैं। वायु दाब और पवन तंत्र, किसी क्षेत्र का वायु दाब और पवन तंत्र उस स्थान के अक्षांश और ऊंचाई पर निर्भर करता है। तापमान जितना अधिक होगा उतना ही वायु दाब क्या होगा बेटा, कम होगा। महासागरीय धाराएं, तटवर्ती पवनों के साथ साथ तटीय क्षेत्र से बहने वाली गर्म या ठंडी महासागरीय धाराएं भी उस क्षेत्र की जलवायु को प्रभावित करती हैं। उच्चावच, ऊंचे पहाड़ ठंडी या गर्म हवाओं के लिए बाधाओं के रूप में काम करते हैं, तो बारिश वाली हवाओं के मार्ग को रोककर वर्षा करवा सकते हैं। भारतीय जलवायु को अक्षांश प्रभावित करता है क्योंकि कर्क रेखा देश के मध्य से गुजरती है। ऊंचाई, भारत में पर्वत हैं जिनकी ऊंचाई 6000 मीटर है। हिमालय मध्य एशिया में से आने वाली ठंडी हवाओं को प्रवेश करने से रोकता है। इन पहाड़ों के कारण भारतीय महाद्वीप में उपमहाद्वीप में मध्य एशिया की तुलना में हल्की सर्दियां होती हैं। वायु दाब और पवन तंत्र, भारत में वायु दाब और पवन तंत्र की स्थिति अद्वितीय है। शीतकाल में हिमालय के उत्तर में उच्च दाब का क्षेत्र होता है। इस क्षेत्र में दक्षिण में महासागरों के ऊपर कम दबाव वाले क्षेत्रों की ओर से ठंडी शुष्क हवाएं चलती हैं। गर्मियों में उत्तर पश्चिम भारत के ऊपर एक निम्न दबाव का क्षेत्र विकसित होता है। इससे दक्षिणी महासागर से भारतीय उपमहाद्वीप की ओर हवाओं की दिशा उलट जाती है, जिससे दक्षिण पश्चिम मानसून हवाएं कहा जाता है, जिससे भारत में वर्षा होती है। जेट धाराएं, अक्षांश से जेट धाराएं लगभग 27 डिग्री 30 डिग्री उत्तर अक्षांश से अधिक ऊंचाई पर चलने वाली हवाएं हैं जो कि पश्चिमी हैं, इसलिए इन्हें उपोष्ण कटिबंधीय पश्चिम जेट धाराएं भी कहते हैं। पश्चिम में चक्रवर्ती विक्षोभ देश के उत्तर और उत्तरी पश्चिम भागों में सर्दियों में आती है। गर्मियों के महीनों के दौरान भारतीय प्रायद्वीप में लगभग 14 डिग्री उत्तर अक्षांश में एक पूर्वी जेट धारा बहती है। समुद्र में किस प्रकार बदलती हैं चीज़ें, तो उसके उत्तर में आप ये लिख सकते हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक।
बस क्या कर देना है कि मुंबई की जगह आपको कर देना है गोवा। मुंबई की जगह क्या कर देना है बेटा? गोवा। भारतीय जलवायु को प्रभावित करने वाले कारकों के नाम, तो भाई नाम तो कोई मुश्किल नहीं बेटा देने, नेमिंग में तो पहले ये लिख देना है, फिर सिर्फ सिर्फ नाम, अक्षांश, ऊंचाई, वायुदाब और जेट धाराएं। तीसरा सवाल है, भारत में बारिश कैसे होती है ग्रीष्मकाल में? तो इसका उत्तर तो हमने अभी थोड़ी देर पहले भी पढ़ा था, यहाँ से लेकर यहाँ तक। चौथा सवाल है, हिमालय का क्या कंट्रीब्यूशन है? तो उसका उत्तर ये हो गया। So thank you so much for watching the video friends. Please subscribe to our channel, keep supporting us.